हेलो दोस्तों, आज मैं आ गया हूं एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ और आज मैं एक बेहतरीन एसबीआई का म्यूचुअल फंड लेकर आ गया हूं। आज इसी म्यूचुअल फंड का डिटेल रिव्यू आपके साथ रखने वाला हूं, तो बिना देरी किए हुए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आप इसके विषय में सही जानकारी हासिल कर सके। यदि आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो किसी भी म्यूचुअल फंड में यदि आप इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं तो उससे पहले उसका डिटेल इन्फॉर्मेशन रखना आपके लिए काफ़ी आवश्यक है। तो चलिए इस एसबीआई का रिव्यू कर लेते हैं, इसको आप पूरा लास्ट तक देखिएगा। और आज का जो मेरा म्यूचुअल फंड होने वाला है वह एसबीआई के तरफ से आने वाला बेहतरीन म्यूचुअल फंड है। अभी इस सेक्टर में काफ़ी ग्रोथ देखने को मिल रहा है। तो आज का म्यूचुअल फंड मेरा होने वाला है एसबीआई के तरफ से। तो ये है SBI technology opportunities fund direct growth, यानी यह एसबीआई का टेक्नोलॉजी सेक्टर का म्यूचुअल फंड है। इस म्यूचुअल फंड में यदि आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वह टेक्निक टेक्निकल सेक्टर में पैसा जाता है और भारत में जो है अभी इंडिया में टेक्निकल में काफ़ी ग्रोथ देखने को मिल रहा है। तो आज जिस म्यूचुअल फंड का रिव्यू कर रहे हैं वो आपने देख लिया कि SBI technology opportunities fund direct growth है। इसके एनएवी की बात किया जाए, उसके एनएवी के प्राइस की, यानी उसके एक यूनिट की कीमत, तो एक यूनिट की कीमत जो है अभी दो सौ बयालीस रुपया बीस पैसा है। यानी SBI technology opportunity fund का एक एनएवी का प्राइस जो है एक सौ बयालीस रुपया बीस पैसा है। रेटिंग की बात कर लिया जाए तो अभी इस म्यूचुअल फंड का रेटिंग जो है एनए है, यानी रेटिंग कस्टमर के तरफ से उपलब्ध नहीं है। अब बात कर लेते हैं एएमयू की, जिसे फंड साइज बोलते हैं, यानी SBI technology opportunity fund में अभी तक कितना पैसा लोगों ने लगाया है। तो देखिए SBI technology opportunity fund में अभी तक लोगों ने 4206 करोड़ रुपया एसआईपी या वन टाइम इन्वेस्टमेंट के माध्यम से 4206 करोड़ रुपया लोगों ने इस म्यूचुअल फंड में लगा रखा है। अब इसमें हम और आप इन्वेस्टमेंट कैसे कर सकते हैं? तो यदि आप कुछ पैसा हर महीने लगाना चाहते हैं, जिसे सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान कहते हैं, एसआईपी करते हैं, तो यदि आप एसआईपी करना चाह रहे हैं इस म्यूचुअल फंड में तो मिनिमम कम से कम आपको पाँच सौ रुपया पर मंथ लगाना पड़ेगा, यानी पाँच सौ से कम में एसआईपी नहीं होगी और मैक्सिमम आप जितना चाहें उतना लगा सकते हैं। अब रह गया मिनिमम लमसम, यानी वन टाइम इन्वेस्टमेंट, यानी एक मुश्त आपके पास कुछ पैसे हैं और आपने एक बार में ही उस म्यूचुअल फंड में, इस म्यूचुअल फंड में पैसा लगाना चाहते हैं, तो इसमें जो है मिनिमम लमसम यानी वन टाइम इन्वेस्टमेंट पाँच हज़ार रुपया है, यानी पाँच हज़ार रुपया कम से कम आपको इस म्यूचुअल फंड में लगाना पड़ेगा।
अब इसके फंड हाउस की बात कर लेते हैं, जिसे बेंचमार्क बोलते हैं। तो इसका फंड हाउस होने वाला है BSE tech total return index, यानी यह BSE tech total return index का फंड हाउस सेक्टर है। अब इसके होल्डिंग की बात कर लिया जाए, यानी इस म्यूचुअल फंड के पैसे कहाँ कहाँ लगाए गए हैं, तो होल्डिंग इसका इक्विटी सेक्टर का है, इक्विटी सेक्टर का है और इसका पैसा जो है टेक्नोलॉजी और सर्विसेज, यानी दोनों ही टेक्नोलॉजी से ही रिलेटेड है। तो जैसे एक टेक्नोलॉजी और दूसरा सर्विसेज, इस दोनों सेक्टर में SBI technology opportunity fund के पैसे को फंड मैनेजर ने लगा रखा है और अभी तक 24 कंपनियों में इसके पैसे को इन्वेस्ट किया गया है। अब कितना कहाँ किया गया है इसके बारे में भी जान लेते हैं। तो SBI technology opportunity fund का होल्डिंग एनालिसिस अगर देखा जाए तो इसका होल्डिंग एनालिसिस जो है इक्विटी सेक्टर में पंचानवे पॉइंट चार परसेंट है, वहीं कैश जो है फोर पॉइंट फाइव परसेंट है। यानी इक्विटी सेक्टर में, ये तो पूरा इक्विटी सेक्टर में ही इसका इन्वेस्टमेंट है, तो इक्विटी सेक्टर में पंचानवे पॉइंट चार परसेंट का इन्वेस्टमेंट है और वहीं कैश इतना फोर पॉइंट फाइव परसेंट रखा गया है। कैश काफ़ी है, कैश जो है इतना नहीं रखना चाहिए था इस म्यूचुअल फंड को, फंड मैनेजर को, लेकिन उनकी क्या ये सिस्टम है, क्यों रखे हैं वो तो वो बता सकते हैं, लेकिन मेरे जानकारी के अनुसार से कैश क्यों रखा जाता है, तो कैश इसलिए रखा जाता है कि यदि इस म्यूचुअल फंड में या इस सेक्टर में किसी भी तरह की कोई उतार चढ़ाव होती है या किसी भी तरह की कोई मैनेजमेंट करना हो, कोई दिक्कत हो, तो उसी समय इस पैसा को रखा जाता है फंड को मैनेज करने के लिए, या इस पर्पज से भी रखा जाता है कि यदि टेक्नोलॉजी से, ये टेक्नोलॉजी सेक्टर का म्यूचुअल फंड है और यदि टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कोई म्यूचुअल फंड अच्छा खासा परफॉर्मेंस करती हुई रहेगी तो वहाँ पे इस पैसे को जो है इस फंड के मैनेजर लगा देंगे और वहाँ से अच्छा खाटा खासा रिटर्निंग जो है क्रिएट कर लेंगे। तो रिटर्निंग निकाल कर देना फंड मैनेजर का काम है, इस वजह से भी कैश रखा जा सकता है। अब इसके चार्जेज वगैरह की बात कर लिए, यानी इस SBI technology opportunity fund में यदि आप पैसा लगा रहे हैं तो कहाँ कितना चार्ज देना पड़ेगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ एक्सपेंस रेशियो जो है zero point eight two percent है, एक्सपेंस रेशियो काफ़ी अधिक है, अधिक तो नहीं मानेंगे लेकिन हाँ अधिक फिर भी कुछ है। एग्जिट लोड की बात कर लिया जाए तो एग्जिट लोड इसका जो है zero point five zero percent है विद इन पंद्रह डे। एग्जिट लोड क्या होता है, तो एग्जिट लोड म्यूचुअल फंड में एक सिस्टम लगाया जाता है कि यदि आप इस म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट किए हैं और यदि आप अपना पैसा एग्जिट लोड का इनका टाइम पीरियड कितना है, पंद्रह डे। तो पंद्रह दिन के पहले यदि आप इस म्यूचुअल फंड से पैसा निकाल रहे हैं तो आपको zero point five zero percent exit load देना पड़ेगा, मतलब एक तरह की पेनाल्टी समझ लीजिए। और यदि वही पंद्रह दिन के बाद निकालते हैं तो आपको एग्जिट लोड नहीं लगने वाला है। अब स्टैंप ड्यूटी चार्ज को देख लें तो stamp duty charge zero point zero zero five percent है। अब देखिए एक्सपेंस रेशियो और स्टैंप ड्यूटी चार्ज को कैसे लिया जाता है। तो जब भी आप वन टाइम इन्वेस्टमेंट करें या एस I P करें, एक हज़ार लगाइए या एक लाख लगाइए, जैसे ही आप इस म्यूचुअल फंड में पैसा लगाएंगे तो जब आपके लिए एन ए वी अलॉट की जाएगी, यानी आपने जो पैसा लगाया उसका यूनिट आपको दिया जाएगा, तो जब आपके लिए यूनिट अलॉट की जाएगी उसी समय एक्सपेंस रेशियो और स्टैंप ड्यूटी चार्ज, यानी इस दोनों चार्ज को एन ए वी में ही सेट करके काट लिया जाता है, ताकि आपको ये चीज़ महसूस नहीं हो पाता है। लेकिन ये चीज़ चार्ज भी काफ़ी मायने रखते हैं। और अब आ जाती है टैक्स की बात, तो टैक्स तो गवर्नमेंट लेती है। तो यहाँ पर टैक्स जो है अभी अभी के अनुसार यदि आप इस म्यूचुअल फंड में पैसा लगाए हैं और एक साल के पहले यदि आप पैसा निकाल रहे हैं तो आपको 20 परसेंट टैक्स देना पड़ेगा। वहीं एक साल के एक दिन भी बाद निकालिए या एक साल बाद कभी भी निकालिए, आपको साढ़े बारह परसेंट टैक्स लगेगा। अब ये टैक्स कैसे लिया जाता है, तो मान लीजिए कि आपका इन्वेस्टमेंट एक लाख रुपया है और आपको प्रॉफिट दो लाख हुआ, यानी आपका फायदा जो हुआ रिटर्निंग मिला आपको दो लाख, तो आपका टोटल पैसा हो गया तीन लाख। तो आपके मन में होगा कि तीन लाख का हमको टैक्स देना पड़ेगा, लेकिन तीन लाख का टैक्स नहीं देना पड़ेगा। आप जो भी इन्वेस्टमेंट करते हैं उसको माइनस कर लिया जाता है। तो तीन लाख आपका टोटल वैल्यू है, एक लाख माइनस कर दीजिए क्योंकि एक लाख आपने इन्वेस्ट किया, अब बच गया दो लाख, तो उसी दो लाख पर आपको साढ़े बारह परसेंट टैक्स देना पड़ेगा। और अब आ जाती है रिटर्निंग। ये सबसे पहले लोग इसी को देखते हैं, लेकिन ये लास्ट में देखने का चीज़ है। रिटर्निंग का कोई ये नहीं है। रिटर्निंग हो सकता है इस साल कम है, अगला साल बढ़ जाए, हो सकता है कि इस साल खूब अच्छा खासा रिटर्निंग दे रहा है और अगला साल बिल्कुल गिर जाए। तो रिटर्निंग को कम ध्यान में रखिएगा, पैसे सेफ रहें इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। तो यदि अभी रिटर्निंग की बात कर लिया जाए SBI technology opportunity fund का, तो इसका पाँच साल का रिटर्निंग सत्ताईस पॉइंट इकसठ परसेंट है, वहीं तीन साल का चौदह पॉइंट अड़तालीस परसेंट है। देखिए आधा, लगभग आधा हो गया तीन साल में। और वहीं एक साल का रिटर्निंग देख लीजिए तो अड़तीस पॉइंट अड़तीस परसेंट है, यानी पिछले एक साल में यह म्यूचुअल फंड काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है। तो दोस्तों SBI technology opportunity fund का वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो यदि पसंद आया है तो एक लाइक जरूर करके जाइएगा, अन्यथा डिसलाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी इसके विषय में जान सके। और यदि इस चैनल पर पहली बार आए हैं और आप अपने परिवार के साथ या हमसे जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाला हर एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिल सके। तो चलिए बिना देरी किए हुए अब वीडियो को ख़त्म करते हैं, मिलेंगे अगले टॉपिक पर, तब तक के लिए जय हिंद।